मानने सदस्य ने जिन 17 गाओं की बात रहा है सरकार ज्वारा क्लेम्स वेरिफाइ कियेगे लगबग 11 करोड 80 लाक रुपे के क्लेम्स उस सीजन के बने और 11 करोड रुपेया प्रदेश सरकार में डिस्ट्रिक प्रेजरी और आगे सब्डिविजिन की प्रेजरी में बेज दिए क्योंकि पिछले साल ये मिर्ने लिया गया था कि अब चेक नी काट के दिये जाएंगे डीबीटी किया जाएगा क्योंकि फार्मर्द अपनी डिटेल्स रेगुलर्ली अपडेट कर रहे हैं लगबग चार करोड रुपया औरेडी फार्मर्ज के काउंट में ट्रांसफर हो चुका है और बचावा जो पैसा 7.80 लाग रुपया वो भी जल्ब फार्मर्ज को दे दिया जाएगा ये है जो नौन इंशूर्ड परदान मंत्री फसल भीमा योजना के फार्मर्ज का जो क्लेम बनता था जैसे माने सदस्य ने बताया तुकि वो गौर्मेंट अफ इंडिया और बैंकिंग सेक्टर का एक कंसॉलिडेटीड प्रोजेक्ट है उसके अंदर क्रॉप कटिंग एक इंपोर्टेंट पार्ट है और उसके साथ-साथ आपको 48 गंटे के अंदर रिपोर्टिंग करनी पड़ती है और बारा दिन के अंदर उसकी वेरिफिकेशन कंपनी के लोग जाकर करते हैं मैं सजन के साथ सांजा करना चाहता हूँ कि मेरी फसल मेरा ब्योरा जो पोर्टल हमारा है अरियाना सरकार का उसके उपर स्पेसिफिकली आग जनी आपके बार्ट ओवर रेंफॉल ओल आव रिष्टी अगर किसी की क्रॉप डैमेज हो जाती है तो हमारे द्वारा विदिन फिफ्टीन डेज लास सेशन के बाद पोर्टल बना दिया गया था शपी पूर्टी पोर्टल आज किसी किसान की फसल खराब होगी डिपार्टमेंट वेरिफाइ करेगा मगर किसान के पास भी पावर है कि वो फोटो अपने मुबाइल से खीच कर जियो टैक करकर अपलोड करे और मैं साजा कर दूँ कि अभी जब इस सदन में बोड़ा हूँ 160 से ज़्यादा किसानों ने अर्याना परदेश में अपनी क्रॉप डैमेज रिपोर्ट करी और इस सदन के प्रोशीडिंग्स के माध्यम से में प्रदेश में भी बोलना चाहता हूँ अगर आपके कहीं ओवर रेनफॉल हुआ है और क्रॉप लॉश हुआ है तो सती पूर्टी पोर्टल पर मेरी फसल मेरा प्योरा का जो पोर्टल है उसी में सती पूर्टी है उस पे अपलोड करके किसान सरकार को इमिडेटली रिपोर्ट कर सकता है कि उसके क्रॉप लॉश है